नमस्कार हिमाचल अभयभी के स्टूडियो से मेराधा ठाकूर पेश है आज के मुख्या समचार शुरुआत करेंगे आज की हैडलाइन से 27 दिसंबर को पूरे होंगे जोहराम सरकार की तिन साल रक्षामत्री राजना सेंग और जेपी नड़ा करेंगे संभोधित हिमाचल में आज कोरोना के अब तक 154 मामले 363 हुए स्वस्त नेता प्रतिपक्ष मुकी शगनी होतरी बोले कोरोना से 2000 मौतों के बाद सरकार मना रही ज़शने कॉल सिंग ठाकूर बोले प्रदेश सरकार का तीन वर्ष का कारेकाल फिफल हिमाचल के लाहौल स्पिती में आवारक कुता गोद लेने पर मुफ्ट मिले का लपीची सलेंटर कुलू में ओलक्स पर कार बेशने पर 45,000 कि ठगी पुलिस ने आरोगी को उत्रपरदेश से किया ग्रफतार उना में खनन माफिया पर चला पुलिस का डंडा रेते से भरे पांच टिपर की एजबत हिमाचल में धूप खिलने के बाद भी कडाके की ठेंड जमेच अंदरभा का नदी अब समाच्छ और विस्तार से आपके स्वास्तिका प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल हिमाचल बीजीपी अध्यक्ष और सांसर सुरेश कश्चप ने शनिवार को वर्चुल माथम से सभी जिला अध्यक्षो और मंडल अध्यक्षो की बैट्रिक को संबोधित किया उन्होंने कहा कि 27 दिसंबर को राज़े में जोयराम ढाकुर के नेत्रितों में चलने वाली भाजबा सरकार के तीन साल पूरे होने जा रहे हैं इस मौके पर कारिकरम को रक्षा मतरी राशनौ सेंख और बीज़ीप के राश्ट्री अध्यक्ष जगत तरकाश नडड़ा वर्चुल माथम से संबोधित करेंगे कशिप ने बताया कि इस कारिकरम के लिए हर मंडल में बीज़ीपी दो LED स्क्रीन लगाएगी जिसमें COVID-19 के चुलते हर स्थान पर 50 लोग ही एकत्रित होंगे सभी प्रदेश पदादीकारी, जिलापदादीकारी और नितागन अपने अपने मंडल में इस कारिकरम के शक्षी बनेंगे इस कारिकरम का मुख्य केंदर शिमला होगा कारिकरन को सोशल मीडिया के समस्त माध्यम में उसे भी तैलिकास्ट किया जाएगा उन्हें बताया कि प्रदेश प्रभारी अविनाश राय खन्ना, प्रदेश सह प्रभारी सुंजे टंडन, कींद्री विद्राज जिमंतर नुराग ठाकुर, पूर्वसियम शांता कुमार और ट्रेम कुमार धुमल भी इस कारिकरम में चुड़ेंगे माचल में आज अब तक कोरोना के 156 मामले सामने आये हैं, वहीं 363 कोरोना पॉजिटिव रिकावर हुए हैं, आज एक व्यक्ति की मौत हुई है, इसके साथ लिए माचल में संक्रमतों का कुल आंकडा 51,681 पहुँच चुका है अभी तक 5,665 एक्टिव केस हैं, अब तक 45,111 कोरोना पॉजिटिव ठेक हो चुके हैं, और संक्रमतों से हुई मौत का आंकडा 857 पहुँच चुका है आज कांडा पर मंडी में 32, 22 शिमला में 29, सिर्मऌश में 22, विलासपुर में 11, चंबा में 17, हमिर्पुर में 55, वं कि नौर में एक मामला सामने आया है वही शिमला के 136, सोलन के 56, सिर्मौर के 44, चमबा के 33, किनौर के 27, कुलू के 26, हमिर्पु व उन्ना में 19 व विलासपुर में 13 लोग स्वस्थ हुए हैं हिमाचल के जिला उन्ना में कॉंग्रिस कार्य करताओं न जहां बैठकर पंचायती और नगर निकायों को लेकर रणनीती बनाई वही नेता प्रतिपक्ष मुकेश अगनी होत्री ने प्रदेश सरकार पर इन चुनाओं को प्रभावित करने के आरोप लगाते हुए कहा कि मुकेश अगनी होत्री ने कहा कि जब आच और सहिता लगी हो तो सरकार जश्ण कैसे मनाईगी मुकेश अगनी होत्री ने कहा कि सरकार की कतनी और करनी जनता और अपने लिए अलग-अलग है सरकार ने पैदल चरने वालों से दो करोड जुर्माना वसूल लिया और स्कूटर पर हेलमेट न लगाने वालों के चौलान कर रही है जबकि ओवर लोड होकर जाने वाले खरंसा मागरी से भरे टिपरों के चौलान नहीं हो रहे हैं शेश समच यार ब्रेक के बाद श्रीबालाजी मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल कांगरा जहां आपको एक ही चत के नीचे मिले बहतरीन चिकित सासु विधाएं कार्डियोलोजी, लेपरोसकॉपिक, जनल सरजरी, पिूरोसरजरी, और्थोपेडिक, स्पीडियाट्रिक, रेडियो डायिगनोसिस, यूरोलोजी, गेस्ट्रोएंट्रोजी, ऑफ्ठेलिमोलोजी, पैथोलोजी, मेडिसिन, एनस्थीसिया और डेंटल जैसी अत्याधुनि और वेंटिलेटर सुविथा। एक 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 शुने आठ पर शिबालाजी मल्टि स्थेशालिटी हॉस्पिटल कामरा कॉंग्रिस निता और पूर्मन्तरी कॉलसिंग ठाकूर ने जहराम सरकार के तीन वरष के कारेकाल को विफल करार दिया है वहीं बिजबी निताओं ने जैराम ठाकूर के सरकार के तीन वर्ष के कारेकाल की सुअनिम काल से तुनला की है कॉलसिंग ठाकूर ने कहा कि हिमाचल की बिजबी सरकार का तीन वर्ष का कारेकाल पूरी तरह से विफर रहा है उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि प्रदेश्क में विकास शुन्य हुआ है ठाकुर ने कहा कि जहां देश्क के अन्य राज्य में आज कोरोना के मामलों में लगातार कम्या रही है वहीं सरकार की लापरवाही के कारण हिमाचल प्रदेश में कोरोना के मामलों में लगातार बड़ात्री हो रही है हिमाचल के केलांग में अब एक आवारा कुता गोद लेने पर प्रशाशन की ओड से एक LPG गैस सिलेंडर पतिवर्ष मुफ्त प्रदान किया जाएगा यहीं नहीं इन कुतों को प्रशाशन फ्री में अंटी रिबिस के टिके भी लगाएगा और बंध्य करण भी किया जाएगा ताकि इनकी जनसंख्या पर नियंतरन किया जा सके इसके लिए एक कमेटी का गठन भी किया गया है यह बात डिसी पंकुछराय ने आवारा कुतों को गोध लेने के कारेकरम को लागू करने और इनमें जनभागिदारी सुनिश्चित करने के उदेश्च से कमेटी का गठन करने के दोरान दी उन्होंने बताया कि मानव और कुते के बीच संघर्ष के कारण जो परिशानियां हमें देखने को मिलती है उनका समाधान आवारा कुतों को गोध लेने की निती को अपना कर बड़ी आसाने से किया जा सकता है इसके लिए नगरपरशद शिमला की तरज पर एक आवारा कुता गोध लेने की निती बनाई गई है जो कि दो तरह से कुतों को अपनाने का विकल्प देती है व्यक्ति का तरूप से कुता गोध लेने वाले व्यक्ति को प्रिशाशन की ओर से एक LPG सिलेंडर प्रतिवर्ष मुफ्त प्रदान किया जाएगा जिलाकुलू के राइसा निवासे ने पूलिस को दी शुकायत में बताया कि उसने अपनी मारूती कार को बेशने के लिए उलेक्स पर विग्यापन दिया था इस पर एक खरिदार का फोन आया कि इसके बाद गाड़ी की कीमत की टील पकी की गई और अगरिम रूप में 25,000 रुपए देने के लिए अकाउंट में 10 रुपए भेजे और साथ में 5,000 रुपए की ट्रांसेक्शन की रिक्वेस्ट भेजी जो बाद में कैंसल करती उसके बाद उसने गूगल पे खाते की कुछ जानकारी ली और उनके खाते से 45,000 रुपए फ्रॉड कर निकाल लिए इसके बाद शिकायत करता ने पुलिस में शिकायत दर्च करवाई और पुलिस भी जाच में जुट गई जाच में पुलिस टीम जिला मतुरा उत्रबृदेश पहुंची और मुख्य सरगना को गिरफतार कर कुल लू लाया गया जिलाउना के उकमंडर गगरेट में एक बार फिर खरन माफिया के खिलाफ पुलिस का डंडा चला है पुलिस ने अपना अभियान तेश करते हुए गगरेट के होशियारपूर मार्ग पर रेज से भरे हुए पांच टिप पर जब्त किये है थाना प्रभारी गगरेट IPS चारु शरमाने होशियारपूर मार्ग पर नाका लगाया हुवा था अस दोरान पंचाब के पांचो टिपर रेस से भरी हुए आए जिनकी जांच करने पर पाया गया कि पांचो टिपर ओवर्लोड हैं और एक के पास M-4 भी नहीं था हिमाचर प्रदेश में मौसम साफ रहने और धूब खिलने के बाद भी कडाके की ठंड पड़ रही है आलम ये है कि करिस्थानों पर नदी नाले जम गए हैं प्रदेश के साथ शहर में तापमान माइनस में चल रहा है जबकि दो शहरों का तापमान शुन्य में चल रहा है प् रिक्तम तापमान माइनस चार डिग्री रिकॉर्ड हुआ है प्रदेश में लाहौल स्पीती में हाल सबसे ज़्यादा खराब है यहां कई स्थानों पर नियूंतम पारा माइनस दस डिग्री तक लूड़ गया है ऐसे में अब चंद्रभागा नदी कई स्थानों पर जम लेकिन नियूंतम पारे में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है वर पिगलने से काफी ठंड बढ़ रही है आज के बुलिटिन में इतना ही बने रहे हिमाचुल अभयभी के साथ नमस्कार आपके स्वास्तिका प्रहरी श्री बालाजी हास्पिटल कांगडा हिमाचल